स्वागत आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों आज फिर आपके सामने महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताएंगे जो बेरोजगार युवा है उनके लिए यह बहुत ही ज़्यादा यूजफुल योजना लॉन्च की गई है। दोस्तों बिहार बेरोजगार भत्ता योजना 2021 के तहत यह बेरोजगार युवाओं के लिए ब्रेकिंग न्यूज़ है और जो यहाँ पे बेरोजगार युवा हैं उनके लिए यहाँ पे एक हज़ार रुपये प्रति माह लाभ दिया जा रहा है, यानी कि युवा बेरोजगार युवाओं को एक हज़ार रुपये का भत्ता हर महीने के हिसाब से दिया जा रहा है। दोस्तों इसकी क्या नियम होंगे, क्या इसकी पात्रता होगी और क्या दस्तावेज होंगे, कौन इसमें लाभ ले सकता है और कौन इसमें लाभ नहीं ले सकता है। दोस्तों आवेदन करते वक्त आपको क्या क्या दस्तावेज चाहिए उसकी पूरी जानकारी आपको यहाँ पे देने वाले हैं। दोस्तों अगर आप भी बेरोजगार हैं तो यह योजना आपके लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। आपको वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना है ताकि आपकी समझ में आ सके और आप भी इसका लाभ उठा सके। दोस्तों सरकार द्वारा एक हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से दिए जा रहे हैं। अगर आपने वीडियो लाइक नहीं करा है वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों, ताकि और भी इसके बारे में जान सके और लाभ ले सके। और ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। तो वीडियो को शुरू करते हैं, आपको यहाँ पे पूरी जानकारी दे देते हैं। यहाँ पर बताया गया है दोस्तों, बिहार सरकार द्वारा राज्य के बेरोजगार युवाओं के लिए बेरोजगारी भत्ता बिहार 2021 के तहत यह योजना चलाई गई है। इस योजना के द्वारा बिहार के बेरोजगार युवाओं को हर माह रोजगारी भत्ता मिलने वाला है। दोस्तों यानी कि एक हज़ार रुपये भत्ते के तहत यहाँ पे दिए जाएंगे। जो बेरोजगार युवा है उनके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल योजना है। क्या इसमें पात्रता होगी उसकी भी पूरी जानकारी आपको देंगे। दोस्तों यहाँ पे बताया गया है बिहार बेरोजगारी भत्ता योजना द्वारा युवाओं को एक हज़ार रुपये प्रति माह के हिसाब से दिया जा रहा है। हर महीने बेरोजगार को एक हज़ार रुपये भत्ता दिया जाएगा। बेरोजगारी भत्ता बिहार योजना द्वारा राज्य के द्वारा यहाँ पे बताया गया है बेरोजगार युवाओं को आर्थिक रूप से यह मदद दी जा रही है। दोस्तों इसकी क्या पात्रता होगी वह भी जान लीजिए। इसकी पात्रता यहाँ पे बताई गई है दोस्तों, पूरी जानकारी आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं करा तो वीडियो को लाइक करें जल्दी। दोस्तों यहाँ पे आवेदन करने की जो उम्र है, जो आवेदक है उसकी उम्र 21 साल से 35 वर्ष होनी चाहिए, तभी आप इसका लाभ ले सकते हैं। अगर आपकी एज 21 वर्ष से कम होती है तो आप इसका लाभ नहीं ले पाएंगे। दोस्तों यहाँ पे बताया गया है आवेदकर्ता जो है यानी कि जो आवेदन करने वाला है वह अस्थायी रूप से बिहार का निवासी होना चाहिए। नंबर तीन पे यहाँ पे बताया गया है आवेदकर्ता युवक बेरोजगार होना चाहिए, तभी उसका लाभ उन्हें मिल पाए मिल पाएगा। दोस्तों जो आवेदक करता है दोस्तों वह बारहवीं पास होना चाहिए। अगर आप बारहवीं पास हैं तो आप इसका लाभ आसानी से उठा सकते हैं। उसके साथ ही आपको ग्रेजुएट भी होना चाहिए, ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए और पोस्ट ग्रेजुएट भी आप होना चाहिए। डिग्री के साथ यहाँ पे पूरी जानकारी बताई गई है। अगर आप ग्रेजुएशन है आपकी और पोस्ट ग्रेजुएट है और डिग्री आपके पास है तो आप इसका लाभ आसानी से उठा सकते हैं। यहाँ पे जो आय बताई गई है दोस्तों, परिवार की आय यहाँ पे तीन लाख रुपए से कम होनी चाहिए।
अगर तीन लाख रुपये से ज़्यादा आपकी आय होती है तो आपको यह लाभ नहीं मिल पाएगा। दोस्तों, आवेदन करते वक्त आपको क्या पात्रता यानी कि क्या यहाँ पे आपको दस्तावेज चाहिए, इसकी पूरी जानकारी आपको यहाँ पे देने वाले हैं। दोस्तों, यहाँ पे बताया गया है जो इसके दस्तावेज चाहिए, आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, बिहार का यहाँ पे बोनाफाइड होना चाहिए। उसके उपरांत दोस्तों यहाँ पे आपको बताया गया है बिहार का स्थायी रूप से निवासी प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। यहाँ पे बताया गया है बारहवीं पास की जो प्रमाण पत्र होता है वह आपके पास होनी चाहिए। डिप्लोमा डिग्री पास प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। वार्षिक आय प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए, तभी आप इसका लाभ ले सकते हैं। दोस्तों, आप इसका आवेदन इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर कर सकते हैं। दोस्तों, आपको वहाँ पे लिखना क्या होगा वह भी आपको बता देते हैं। दोस्तों, आपको गूगल पे जाकर क्या लिखना है, आपको लिख देना है बिहार, बिहार लिख करके आपको बेरोजगार भत्ता लिख करके सर्च कर देना है। उनकी ऑफिशियल वेबसाइट आपको नज़र आएगी दोस्तों फर्स्ट नंबर पे ही, वहाँ पे आपको क्लिक करके अपना आवेदन कर लेना है। तो दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं करा तो वीडियो को लाइक करें जो दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमें सपोर्ट ज़रूर करें दोस्तों, ताकि हम आपके लिए अच्छी से अच्छी योजनाएं खबर आपके साथ आपके सामने लाते रहें। तो दोस्तों, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।